हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है पाकिस्तान वर्सेस नेदरलैंड्स के बीच एंड ये मुकाबला होगा एट राजीव गांधी स्टेडियम हैदराबाद में होगा ये गेम, जहां पाकिस्तान ऑलरेडी दो प्रैक्टिस मैचेस खेल चुकी है, तो कंडीशंस का अच्छा आइडिया है। एंड वाइल नेदरलैंड्स की बात करें तो रिसेंटली ज्यादा क्रिकेट नहीं खेली है, प्रैक्टिस मैच भी उनका एक हुआ था ऑस्ट्रेलिया के सामने जो आधा ही हुआ था, एंड इंडिया के सामने टोटली रेंड आउट गेम था। तो थोड़े से शॉर्ट ऑन मैच प्रैक्टिस है, बट काफी कंपेटिटिव टीम है। मेरा विन प्रेडिक्शन ऑब्वियसली इस गेम के लिए पाकिस्तान है, काफी स्ट्रॉन्ग टीम है in comparison to Netherlands, not only based on ICC ranking but on player strength. But ऐसा नहीं कहूंगा कि एक वन साइडेड गेम होगा, इस नेदरलैंड्स काफी कंपेटिटिव साइड है। 60% mini GLs and 40% small leagues, यही होगी मेरी स्टैंडर्ड स्ट्रेटजी। अगर आप जानना चाहते हो मिनी जीएल्स क्या है, स्मॉल लीग्स का डिफरेंस क्या है, तो उसके लिए आप टेलीग्राम पर जुड़ सकते हो। Small leagues on MyMaster11 and mini GLs on any of these apps. Exchange 22 picks अगर एंड तक लाइव हुए तो जरूर डिस्कस करेंगे। याद रखिए कि Exchange22 पे सीरीज वाइज ट्रेडिंग भी लाइव हो गई है। सीरीज वाइज ट्रेडिंग क्या है, आप एक प्लेयर को सिर्फ एक ही बार खरीदोगे before first match of the tournament and फिर उनके पूरे टूर्नामेंट के पॉइंट्स काउंट होते जाएंगे। तो काफी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, बाद में उनके पिक्स भी हम। Remember to join us on Fantasy Cric Pro Telegram and Twitter. Final updates आपको वहीं पे मिलेंगी एंड थोड़े फेक चैनल्स है तो do join in from the link in the description of this video, या तो पिन कमेंट से आप वहीं से जुड़ सकते हैं। अब वेदर रिपोर्ट की बात करें तो एक क्लियर वेदर रिपोर्ट हमें दिख रहा है एंड एक पूरा मुकाबला हमें यहाँ पे देखने को मिलना चाहिए at Hyderabad. So no real concerns on this front. And अब चलते हैं इंपॉर्टेंट पिच रिपोर्ट की तरफ। यहाँ पहले आप ग्राउंड डायमेंशंस देख लीजिए, एक साइड काफी शॉर्ट है, सिर्फ 57 मीटर्स। ये आईपीएल के ग्राउंड डायमेंशंस है, हो सकता है थोड़ा इधर उधर बदले, तो जरूर आप final pitch report and ground dimension जरूर देखिएगा, बट एस्टिमेटेडली अबाउट इतना ही होना चाहिए। एंड ये है पिच की फोटो जो हैदराबाद में, जो हमने प्रैक्टिस मैचेस में देखा, काफी फ्लैट ट्रैक थी एंड काफी गुड फॉर बैटिंग। सो जो आईपीएल में भी हमने देखा था in the recent season, 170 plus batting first हमने देखा था in 5 out of 7 game. So consistently एक अच्छा ट्रैक रहा है एंड वही हम एक्सपेक्ट करेंगे इस मुकाबले में भी। तो ये हुई आज की pitch report and remember to sign up on MyMaster11, आपको एक्सक्लूसिव ऑफर्स वहीं पे मिलेंगे। एंड रिमेंबर एक नो जीएसटी ऐप है ये एंड आपको ये रियल कैश भी मिल रहा है on your first deposit. New users के लिए ऑफर है, हमारा रेफर कोड है FCP, so remember to sign up there. अब चलते हैं एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की तरफ। पहले गेम्स हैं तो मे बी कुछ फर्क हो इन प्लेइंग 11 में, बट पाकिस्तान की बात करें तो फखर जमान या अब्दुल्ला शफीक। अब जमान ज्यादा लाइकली है खेलने को, एज अगर शफीक खेलते हैं तो इनका टॉप फोर काफी सिमिलर हो जाता है। इमाम उल हक, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, सौद शकील अच्छे लगे थे in the practice game, maybe उनको स्पॉट मिल जाए यहाँ पे। इफ्तिखार अहमद, शादाब खान, मोहम्मद नवाज, शाहीन अफरीदी।
One between Mohammad Wasim and Hasan Ali and Haris Rauf. एक जो बड़ा कंसर्न है इनके लिए, इनका जो बैटिंग ऑर्डर है काफी आउट ऑफ फॉर्म करेंटली चल रहा है। नेदरलैंड्स की बात करें, Max O'Dowd, Vikramjit Singh, Wesley Barresi, Bas de Leede, Colin Ackermann, Sybrand Engelbrecht, Scott Edwards, Logan van Beek, Roelof van der Merwe, Shariz Ahmad and Paul van Meekeren. तो ये होना चाहिए setup of both teams. And अब without wasting any further time चलते हैं प्लेयर डिटेल्स की तरफ फॉर this game. तो पहले बात करेंगे पाकिस्तान साइड की एंड समझने की कोशिश करेंगे क्या स्ट्रेंथ है एंड कौन से प्लेयर्स पे हिंज करेगी ये। तो first player of the day Imam ul Haq. I think इनका जो पास रिकॉर्ड है काफी अच्छा है। First innings and second innings में पिच भी इन्हें सूट करनी चाहिए, एक काफी फ्लैट ट्रैक है। फॉर्म इनका ठीक ठाक रहा है ऑफ लेट, एक जो बड़ी टीम्स है उनके सामने खास स्कोर नहीं किया, बट याद रखिए सामने नेदरलैंड्स है तो मे बी यहाँ पे अच्छा स्कोर कर जाए। Matchups इनके कुछ है नहीं है, ज्यादा खेले नहीं इनके सामने, एंड ओवरऑल मैं कहूंगा एक ठीक ठाक पिक है इस गेम के लिए। अपना समय लेके खेलते हैं एंड फिर आगे एक्सेलरेट करते हैं। इनको आप कब ड्रॉप कर सकते हो ऑन अ पिच जहाँ पे असिस्टेंस हो for the bowlers while bowling first, जब ये पहले बैटिंग करेंगे, and on a flat deck while bowling while batting second. तो याद रखिए कि बैटिंग सेकंड में थोड़ा ज्यादा प्रेशर हो सकता है ऑफ the chase, जिनमें ये सकम कर सकते हैं। तो ये हुई इमाम की बात। फखर जमान की बात करें तो इनका रिसेंट फॉर्म बहुत खराब रहा है एंड Matchups भी इनके ठीक ठाक है इस टीम के सामने। एक एग्रेसर का रोल प्ले करते हैं, जिसका ये भी मतलब है कि ज्यादा शॉट्स खेलते हैं एंड ये चांस भी हो जाता है कि ये जल्दी आउट हो जाए। Against quality opening pace attacks इन्हें काफी तकलीफ हुई है, तो इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। अब्दुल्ला शफीक का मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा कार्ड डाला हुआ है जस्ट फॉर your reference. ज्यादा इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेला है बट अच्छी बैटिंग ट्रैक्स पे अच्छा काम करके दे सकते हैं। तो अगर ये कल खेलते हैं इन केस ऑफ अगर फ, अगर फखर नहीं खेलते तो इन केस में भी आप इन्हें कंसिडर कर सकते हो। अब यहाँ पे मैंने रिस्क ड्रॉप के पास में एन ए क्यू लिखा हुआ है। जो भी लो सिलेक्ट प्लेयर्स हैं या प्लेयर्स जो वैसे भी ज्यादा टीम्स में हो, नहीं होंगे, उनका रिस्क ड्रॉप डिस्कस करके मतलब नहीं है, वैसे भी वो ज्यादातर टीम्स में नहीं रहेंगे। तो यही हुआ अब्दुल्ला शफीक की बात। बाबर आजम की बात करें, बहुत अच्छी फैंटेसी वैल्यू आपको देके जाते हैं, अपना समय लेके खेलते हैं, स्पेशली जब क्वालिटी बॉलिंग भी हो सामने तो पहले आराम से खेलते हैं फिर बाद में एक्सेलरेट कर जाते हैं। First innings second innings overall record बहुत अच्छा है इनका, बट इनका एक बहुत इंटरेस्टिंग मैचअप है नेदरलैंड्स के सामने, जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे। आप इनको कभी ड्रॉप कर सकते हो गेम्स जहां आपको लग रहा है अपफ्रंट मूवमेंट है, दो तीन विकेट जल्दी गिर जाएंगे, या जीएल्स में जब ये सेकंड बैटिंग करते हैं कभी कभार इन्हें एक्सेलरेशन में थोड़ा स्ट्रगल होता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो ये हुई बाबर की बात। अब तो रिजवान की बात कर ले, wicket keeping points, right hand batter and इनका जो रिकॉर्ड है काफी अच्छा है। First innings, second innings, pitch, form सब कुछ इनके फेवर में चल रहा है। Matchups भी इनके अच्छे हैं नेदरलैंड्स के सामने। अब काफी अच्छे प्लेयर हैं, स्ट्राइक भी अच्छा रोटेट करते हैं एंड ऑब्वियसली आपको बोनस पॉइंट्स मिल जाते हैं विथ his wicket keeping. तो मेरे हिसाब से एक रिलायबल ऑप्शन है एंड ज्यादातर तो मैं इन्हें नहीं ड्रॉप करूंगा।
तो ये हुई रिजवान की बात। सौद शकील की बात करें, एक टेक्निकली साउंड प्लेयर है, काफी नए साइड में, ज्यादा इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेला है पहले, बट ऑलरेडी जो पहला वार्म अप गेम था न्यूजीलैंड के सामने, वहां इन्होंने 50 प्लस मारा एंड टेक्निकली काफी अच्छे लगे एंड एक्सेलरेट भी कर पाए। तो मेरे हिसाब से अगर खेलते हैं जीएल में आप इन्हें बिल्कुल ट्राई करिएगा। उसके बाद आते हैं इफ्तिकार अहमद। मेरे हिसाब से बहुत ही ज्यादा अंडररेटेड प्लेयर हैं ये एंड काफी अच्छा रोल निभाते हैं। मे बी इस गेम में आप इन्हें ना कंसिडर करो, बट ओवरऑल अच्छे बॉलिंग अटैक्स के सामने तो इनका मौका आना चाहिए। फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग्स भी अच्छा है इनका, पिच पिच के हिसाब से भी फ्लैट बैटिंग ट्रैक है तो सूटेबिलिटी अच्छी होगी एंड फॉर्म भी इनका काफी अच्छा है। प्रैक्टिस मैच के ऑस्ट्रेलिया के सामने काफी अच्छी हिटिंग की थी उन्होंने, काफी अंडररेटेड भी है साइड में। इनकी की वीकनेस क्या है? Off spin. Off spin के सामने 57 ऑफ 85 स्ट्राइक रेट 60 के अराउंड ही है इनका, तो क्वालिटी ऑफ स्पिन के सामने आप इन पे रिस्क बिल्कुल ले सकते हो ड्रॉप करने का। बट उसके अलावा इस गेम में मे बी कंसिडर ना करो, एज आपको पता है कि इनका मौका में भी कम है, अनलेस आपको लग रहा है कि जल्दी बहुत सारे विकेट गिर जाए, जीएल में आप चीज कंसिडर कर सकते हो। फिर चलते हैं शादाब खान की तरफ। अब वाइल इनका फर्स्ट इनिंग्स का रिकॉर्ड अच्छा नहीं रहा है, पिच भी इनके फेवर में नहीं है एंड फॉर्म भी इनके फेवर में नहीं है। अगर ये सेकंड बॉलिंग करते हैं फिर भी इस गेम में GL captaincy vice captaincy choice बन के आएंगे, एज अगर बड़ी चीज होगी तो इनका काम वहां पे बन सकता है। अब ओवरऑल इनके Matchups इस टीम के सामने अच्छे हैं, काफी अच्छा इन्होंने परफॉर्म किया है, तो मैं इन्हें जरूर पिक करूंगा, चाहे फर्स्ट बॉलिंग करें या सेकंड। बट आगे जैसे टूर्नामेंट जाता है ये क्वालिटी टीम्स के सामने आते हैं तो फर्स्ट इनिंग्स में आप इन पे रिस्क बिल्कुल ले सकते हो। By first innings I mean जब ये फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करेंगे। तो ये हुई शादाब की बात। अब चलते हैं नवाज की तरफ। नवाज भी फर्स्ट इनिंग्स में थोड़ी वीकनेस है इनकी, एंड याद रखिए कि शादाब एंड नवाज दोनों फर्स्ट इनिंग्स में इनका जो एवरेज एंड स्ट्राइक रेट है विद the ball वो सीधा 20-30% ऊपर चला जाता है, which is a negative जब आप बॉलिंग करते हो। सेकंड इनिंग्स भी इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक रहा है, पिच एंड फॉर्म इनके फेवर में नहीं है। ओवरऑल इन पे मैं कॉल कल ही लूंगा based on the toss and the scenario, because दोनों स्पिनर्स को अगर आप फिट कर सकते हो तो बिल्कुल कर लेना, एल्स में भी आप इन पे ज्यादा चांस ले सकते हो। ज्यादा रिस्ट्रिक्टिव सॉर्ट ऑफ स्पिनर है, बट बैट के साथ अच्छे लक्षण दिखाएं against Starc in the practice match. तो ये हुई नवाज की बात। शाहीन अफरीदी की बात करते हैं। रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं है एंड मे बी पिच से इन्हें कुछ खास खास हेल्प ना मिले, बट क्योंकि हमें पता है न्यूजीलैंड की बैटिंग क्वालिटी एक, नेदरलैंड्स की बैटिंग क्वालिटी एक लेवल लोअर है, तो मे बी वहां पे नेदरलैंड्स इनके सामने स्ट्रगल करें। हमने देखा था एक दूसरे लेफ्ट आर्म पेसर ही मिचेल स्टार्क में आके हैट्रिक लेकर गए थे नेदरलैंड्स के सामने, तो वही बात उनके भी मन में बैठी रहेगी, इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। मैं इन पे कब रिस्क लूंगा? फ्लैट या स्लो पिचेस पे, जहां हम जहां हम ज्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं with the ball for pacers, but ये तब होगा ग्रैंड लीग्स में होगा जब वो सेकंड बॉलिंग करते हैं। फर्स्ट बॉलिंग में फिर भी आज डेथ में डालेंगे, उन पे बेस टीम में रिस्क लेना तो बिल्कुल भी नहीं बनता। ये वही शाहीन अफरीदी के बाद मोहम्मद वसीम अगर खेलते हैं, I think ये रिवर्स स्विंग के एक बहुत अच्छे एक्सपोनेंट है, बट इंडिया में हमें पता है ज्यादा रिवर्स होती नहीं है बॉल, इन पे आप रिस्क ले सकते हो। फ्लैट डेक्स पे जब सेकंड बॉलिंग करते हैं तब भी इन पे चांस लिया जा सकता है। अब यहाँ पे मैंने हैंड का मार्क इसलिए डाला हुआ है, अगर पहले बॉलिंग करते हैं फिर भी आप इन्हें कल कंसिडर कर सकते हो, एज नेदरलैंड्स की टीम कंपैरेटिवली थोड़ी वीकर है। फिर चलते हैं हसन अली की तरफ। वापस सेकंड इनिंग्स का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, पिच में भी इनको थोड़ी सूट कर जाए, इनके जो वेरिएशन है एट the death बिल्कुल काम आ सकते हैं एंड इनका फॉर्म भी कुछ खास नहीं रहा है, बट Matchups इनके ठीक ठाक रहे हैं। Has decent variations and bowling second on flat decks with no real hold, तब उन पे बिल्कुल रिस्क लेना, specially against bigger teams. Also matchups की बात करें तो ज्यादा खेले नहीं है नेदरलैंड्स के सामने, तो I don't think I will read into it too much. फिर चलते हैं हैरिस रॉफ की तरफ। इन्होंने नेदरलैंड्स के सामने पहले भी अच्छा प्रदर्शन किया हुआ है। हाई पेस बॉलर हैं, शार्प यॉर्कर्स हैं इनके पास, स्लो वंस भी अच्छे हैं, तो डेथ में तो एक बहुत ही ज्यादा अच्छे एक्सपोनेंट है। एंड इवन दो इनका रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं रहा है क्योंकि इंजरी से वापस आ रहे हैं, मुझे लग रहा है कि क्वालिटी प्लेयर है, तो बिल्कुल आपको काम ये करके दे सकते हैं। अब नेदरलैंड्स की टीम के पहले बात करेंगे हम जो गिव अवे है, ये गिव अवे है कल के गेम में जो इंग्लैंड वर्सेस न्यूजीलैंड के गेम के पहले आप देख रहे हो ये प्रीव्यू, तो यहाँ पे आप देख सकते हो 1 लाख का free give away and 20,000 का फर्स्ट प्राइज है। एंड मैं काफी श्योर हूँ कि जो पाकिस्तान नेदरलैंड्स वाला गेम होगा उसमें भी एक गिव अवे आएगा on the MyMaster11 App. तो इंश्योर कि आप अभी के अभी साइन अप कर ले, लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड हमारा रेफर कोड है FCP। अब चलते हैं नेदरलैंड्स टीम की तरफ। तो अब बात करते हैं नेदरलैंड्स की टीम की। स्टार्ट करेंगे with Max O'Dowd and I think Netherlands के लिए ऑफ लेट अगर कोई सबसे बेस्ट बैटर रहे हैं तो यही रहे हैं। जनरली स्टेबली बैट करते हैं अप टॉप एंड अगर आपको कोई बैटिंग सेक्शन से सिलेक्ट कर लें नेदरलैंड्स के लिए तो यही बैटर रहेंगे। इनका सेकंड इनिंग्स में रिकॉर्ड अच्छा है, पिच भी इन्हें सूट करनी चाहिए। बाकी इनका फॉर्म ठीक ठाक रहा है, फर्स्ट इनिंग्स में भी इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है। फिर चलते हैं विक्रमजीत सिंह की तरफ, लेफ्ट हैंड बैटर हैं and right arm medium pace थोड़ा बहुत डाल लेते हैं। सेकंड इनिंग्स का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है बट ठीक ठाक इनका शॉर्ट रेंज है, Matchups भी इनके ठीक ठाक है, कुछ टीम्स में इन्हें जीएल में ट्राई कर सकते हो। वेस्ली बरेसी काफी सालों से खेल रहे हैं नेदरलैंड्स के लिए, in and out of the team रहे हैं। रिसेंट फॉर्म भी इनका कुछ खास नहीं रहा है, Matchups भी नहीं है, खेले नहीं है काफी पाकिस्तान के, के सामने पहले, तो I think इन्हें आप काफी तरीके से इग्नोर कर सकते हो without any disrespect to the player. Maybe अगर आपको गट फील हो तो एक आध जीएल टीम में ट्राई कर सकते हो in good batting conditions. Bas de Leede, I think अगर मैं नेदरलैंड से जब अपने प्लेयर्स पिक करूंगा तो अगर पहला नाम होगा मेरा कोई शीट पे तो यही रहेंगे, स्पेशली जब पहले बॉलिंग करते हैं तब इनका रिकॉर्ड बहुत ही ज्यादा अच्छा है, पर जब ये सेकंड बॉलिंग करते हैं तब इनका रिकॉर्ड उतना ही स्टीपली खराब हो जाता है। I think first innings में इनका average with the ball is 26 and second innings में 62 है। तो अगर आपको रिस्क लेना है उन पे तो आप वो सिचुएशन में ले सकते हो। एंड काफी around the T twenty leagues रहे हैं, ये I L T twenty भी खेल के आ रहे हैं, तो रिसोर्सफुल विद द बैट है, टॉप ऑर्डर में अच्छा खेल लेते हैं and generally bowls at the death too. अब याद रखिए कि यहाँ पे मैंने रिस्क ड्रॉप्स के पास में एनए इसलिए लिखा हुआ है, काफी ये जो प्लेयर्स हैं लो सिलेक्टेड प्लेयर्स हैं, तो उन पे आप वैसे भी कोई सिचुएशन में ड्रॉप करने का रिस्क लेने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। कॉलिन एकरमैन की बात करें तो काफी कम ओडीआईज खेले हैं अब तक, बट इनका पिच, इनके हिसाब से पिच भी अच्छी है, फॉर्म भी अच्छा है। एंड याद रखिए कि ये इंग्लैंड काउंटी सर्किट में काफी खेले हैं, डोमेस्टिक काफी खेले हैं वहां पे, तो वो हिसाब से ये काफी एक्सपीरियंस प्लेयर हैं एंड बिल्कुल आप इन्हें ट्राई कर सकते हो कुछ टीम्स में। मे बी अगर पहले नेदरलैंड्स बैटिंग करे तो आप इन्हें बेस टीम में ले सकते हो। उसके बाद चलते हैं आगे साइब्रांड एंगलब्रेक्ट, ये काफी सालों के बाद आ रहे हैं। ये एक्चुअली लास्ट दिखे थे 2008 अंडर 19 वर्ल्ड कप में ऑन एन इंटरनेशनल स्टेज, उसके बाद डोमेस्टिकली खेले हैं। एंड जो मैंने देखा था ऑस्ट्रेलिया के सामने ठीक ठाक शॉट का रेंज था, बट ये डेब्यू कर रहे हैं इस गेम में, तो I don't think ये जीएल ऑप्शन के अलावा और कोई तरीके से क्वालिफाई करेंगे बेस टीम में। स्कॉट एडवर्ड्स बहुत ही ज्यादा इंप्रेसिव प्लेयर है। जब भी आपने आपने नेदरलैंड्स को अंडर प्रेशर देखा होगा तब ये ऊपर आके कैप्टन की तरह खड़े रहे हैं। कैप्टन है ये इस टीम के, फॉर्म इनका अच्छा है, पिच भी इन्हें सूट करनी चाहिए, प्लस आपको विकेट कीपिंग बोनस पॉइंट्स दे सकते हैं। स्पिन अच्छा खेलते हैं, एक अच्छे स्वीपर है ऑफ द बॉल, तो I think बिल्कुल इन्हें ट्राई कर सकते हो आप। इनफैक्ट अगर आपको दो कीपर लेने हैं तो इन, इन्हें आप लेके जा सकते हो। बैटिंग फर्स्ट जब पेस हैवी ओपोनेंट्स है तब उस सिचुएशन में आप इन्हें ड्रॉप करने का चांस ले सकते हो। फिर चलते हैं लोगन वैन बीक की तरफ। तो जैसे मैंने कहा अगर बैस डिलीडी पहला नाम है मेरा शीट पे तो ये होंगे दूसरे नाम। एक्टिव है in New Zealand domestic circuit. अगर ये किए हैं यहाँ वर्ल्ड कप तक तो इनका बहुत बड़ा हाथ है उसमें, जैसे उन्होंने खेला था इन द क्वालिफायर्स। फर्स्ट इनिंग्स में अच्छा रिकॉर्ड है। अब बात करेंगे बॉलिंग रिकॉर्ड की। आप देख रहे हो कि इनके हाथ में एक बॉल है। फर्स्ट इनिंग्स में विद द बॉल काफी अच्छा रिकॉर्ड है, सेकंड इनिंग्स में उतना ही खराब है, बट ये बैट के साथ भी अच्छी वैल्यू दे सकते हैं, इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। उसके अलावा Matchups ठीक ठाक है, इनका फॉर्म भी अच्छा है। ओवरऑल मुझे लगता है कि अगर ये पहले बॉलिंग करते हैं तो मैं बिल्कुल लूंगा इनको इन द टीम. सेकंड बॉलिंग में will consider based on the conditions. तो ये हुए Logan van Beek, Roelof van der Merwe, एक बहुत ही बड़ा नाम इस टीम में, साउथ अफ्रीका के लिए खेल चुके हैं पहले। उसके साथ साथ ये भी याद रखिएगा कि एकदम कंपेरेटिव प्लेयर हैं जो टी ट्वेंटी लीग से खेल रहे हैं around the world, South Africa T twenty, C P L, हर जगह पे एक काफी इंप्रेसिव रहे हैं। सेकंड बॉलिंग में इनका बोलबाला चल सकता है, तो बिल्कुल इन्हें ट्राई करेगा in some teams. Bowling first में वैसे टीम्स इन्हें प्ले आउट करने की कोशिश करती हैं, तो मे बी उस सिचुएशन में उन्हें नहीं ट्राई करूंगा। फिर चलें शरीज अहमद की तरफ। अब वन बिटवीन शरीज अहमद या आर्यन दत्त खेलेंगे इस गेम में। शरीज अहमद की बात करें तो ज्यादा खेले नहीं इंटरनेशनल, जहां पे भी मैंने एनए लिखा है वहां पे दस इनिंग्स या कम का सैंपल साइज है, तो वो प्लेयर को ज्यादा डिस्कस करके मतलब नहीं है, ना वो डेटा को रीड इनटू करके।
पिच इनके हिसाब की है नहीं, फॉर्म इनका कुछ खास नहीं है एंड अटैकिंग लेग स्पिनर है, स्लो लेग स्पिनर ट्राई कर सकते हो। आर्यन दत्त की बात करें, क्लासिक ऑफ स्पिनर है, एक इंटरेस्टिंग मैचअप है इनका इस गेम में, वो मैं आगे डिस्कस करूंगा मैचअप सेक्शन में। उसके अलावा एक जो फैक्टर इनके फेवर में चल सकता है, ऊपर है फखर एंड इमाम, दोनों लेफ्ट हैंडर्स। तो अगर दोनों लेफ्ट हैंडर्स खेलते हैं, ये आके स्टार्टिंग के ओवर्स कर सकते हैं, तो बिल्कुल उस सिचुएशन में उन्हें आप ट्राई कर सकते हो। वापस ग्रैंड लीग पे की होंगे Paul van Meekeren, bowling first, बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड। वापस एक और पेसर जिनका हम देख रहे हैं सेकंड इनिंग्स में रिकॉर्ड खराब वाइल बॉलिंग। अब ये इनका एवरेज ऑन स्ट्राइक रेट आप देख रहे हो कि खराब क्यों है in the second innings for all pacers, क्योंकि ज्यादातर सेकंड इनिंग्स में वो एक कम स्कोर डिफेंड करते हैं जो आराम से बैटिंग टीम चेस करके खेल जाती है, हेंस उन्हें ज्यादा हेंस डेटा को उस तरफ से देखना भी बहुत जरूरी है। पिच इनके हिसाब की है नहीं, फॉर्म इनका ठीक ठाक है, पहले बॉलिंग करते हैं तो बिल्कुल कंसिडर कर सकते हो। तो ये हुई पॉल वैन मीकरन की बात। अब चलते हैं बड़े Matchups की तरफ। बैस डिलीडी वर्सेस मोहम्मद वसीम, दो बार आउट हुए हैं एंड यहाँ पे आप देख रहे हो इंडिकेटर रेड है, एज स्ट्राइक रेट भी कुछ खास नहीं है, तो ये एक थ्रेट हो सकता है एंड मोहम्मद वसीम अपने स्पॉट इस टीम में बना सकते हैं। वही हिसाब से बाबर आजम आउट हुए हैं आर्यन दत्त को दो बार एंड यहाँ पे स्ट्राइक रेट भी बहुत खराब है, तो अगर आर्यन दत्त के खेलने के हिसाब है तो टॉप थ्री के हिसाब से तो काफी अच्छे हिसाब है। Babar Azam versus Logan van Beek 40 और 56 एंड एक बार आउट हुए हैं, येलो इंडिकेटर है, ठीक ठाक खेला, स्ट्राइक रेट कुछ खराब नहीं है उनका। Mohammad Rizwan versus Bas de Leede 17 and 1 dismissal. जब आप ग्रैंड, ग्रैंड लीग टीम्स बना रहे हो तो ये आप सिचुएशन बिल्कुल ट्राई कर सकते हो जिन टीम्स में आप रिजवान को ड्रॉप करते हो। And finally Fakhar versus Aryan Dutt, yellow indicator is out नहीं हुए हैं बट स्ट्राइक रेट इनका काफी खराब है। तो ये हुए आज के Matchups एंड अब यही सब डेटा के बेसिस पे पिक करेंगे हमारी आज की fantasy team followed by the grand league option. So we start with the keeping section. यहाँ पे मोहम्मद रिजवान एक काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक है। स्कॉट एडवर्ड्स को जैसे मैंने कहा आप जीएल में बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो बाबर आजम, इमाम उल हक एंड फखर जमान। अब फखर जमान का फॉर्म कुछ खास नहीं रहा है बट अभी के लिए मैंने पिक करके चल रहा हूँ, एज हमें पता है कि सामने एक वीकर टीम है तो अगर सेट इन हो जाते हैं एक बड़ा नॉक खेल सकते हैं। जीएल में फिर भी आप इन्हें ड्रॉप करने का चांस ले सकते हो। फिर बाकी के पिक्स की बात करें, सौद शकील को आप कुछ टीम्स में ट्राई कर सकते हो अगर खेलते हैं। मैक्स ओडाउड को मैं बिल्कुल ट्राई करूंगा। फिर चलते हैं ऑलराउंडर्स की तरफ। बैस डिलीडी जैसे मैंने कहा मेरा पहला नाम होगा इस सेक्शन से। शादाब खान डेफिनेटली मैं पिक करूंगा, स्पेशली सेकंड बॉलिंग में ये बिल्कुल विकेट्स लेंगे। एज आपको इनकी एक स्ट्रेंथ पता है, ये काफी शॉर्ट डा, डालते हैं जिसकी वजह से इनका इकोनॉमी खराब है क्योंकि बैट्समैन बार बार इन्हें मारने की कोशिश करते हैं बट वही खराब बॉल्स पे इन्हें विकेट्स भी मिलते हैं। Mohammad Nawaz based on the toss, कॉलिन एकरमैन अगर पहले बैटिंग करते हैं मे बी इन्हें ट्राई कर जाऊं। बॉलिंग की बात करें, शाहीन अफरीदी एंड हैरिस रऊफ बिल्कुल मेरी टीम्स में रहेंगे एंड लोगन वैन बीक जैसे मैंने कहा बिल्कुल ड्रॉप नहीं करूंगा। अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं मे बी वो सिचुएशन में उन्हें ड्रॉप किया जाए। एंड यहाँ से मेरे आखिरी पिक होंगे मोहम्मद वसीम, क्योंकि मुझे लग रहा है कि चाहे फर्स्ट बॉलिंग हो या सेकंड, इवन तो सेकंड में इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है, क्योंकि ये टीम वीक है एंड ये आएंगे थोड़े मिडिल ओवर्स की तरफ, तो मे बी तब उन्हें थोड़ी हेल्प भी मिल जाए विद द बॉल एंड साथ साथ में रन्स के प्रेशर में विकेट्स भी इन्हें मिल सके। मैं भी टॉप टीम के सामने इन्हें नहीं लेता, बट यहाँ पे अभी के लिए इन्हें पिक करके चल रहा हूँ। तो ये मेरे बेस प्लेयर्स। अब जो लास्ट एक प्लेयर हमें पिक करना है, या तो आप पिक कर सकते हो एक, अगर आपको सेफ चॉइस के साथ जाना है तो आप जा सकते हो मैक्स ओ'डाउड के साथ, बट मुझे लग रहा है कि क्योंकि कॉलिन एकरमैन ने काफी रिसेंट क्रिकेट खेला हुआ है एंड वापस इनकी ऑफ स्पिन एबिलिटी है, तो समझिए अगर आर्यन दत्त नहीं खेलते हैं तो ये आके ऑफ स्पिन डाल सकते हैं टॉप टू के सामने, ओपनर्स के सामने ये बॉलिंग भी कर सकते हैं। हेंस अभी के लिए मैं इन्हें पिक करके जा रहा हूँ, बट चाहे तो आप सेफ जाना है तो आप एक और पाकिस्तान प्लेयर को भी लेके जा सकते हो लाइक नवाज, एंड अगर आपको नेदरलैंड्स के एक और प्लेयर के साथ जाना है तो मैक्स ओ'डाउड भी एक ठीक ठाक चॉइस है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, जैसे आप देख सकते हो ज्यादातर लोग जाएंगे बाबर के साथ, बट आई शदाब सेकंड बॉलिंग करते हैं, एक ठीक ठाक पिक है। शाहीन अफरीदी भी एक अच्छे पिक है, स्पेशली इन फर्स्ट और सेकंड, क्योंकि फर्स्ट में डेथ में भी डालेंगे, सेकंड में अंडर लाइट्स इन्हें मूवमेंट भी मिलेगा। तो बेस्ड ऑन सेफ्टी मैं यहाँ पे जा रहा हूँ with Shaheen and vice captain में जा रहा हूँ with Babar. Post the toss हम डिस्कस करेंगे कि फाइनल पिक्स कौन सी होंगी, बट अभी के लिए ये है मेरे दोनों captaincy and vice captaincy choices. अब चलते हैं आज के Grand League Options की तरफ। तो अब बात करें Grand League Options की, मोहम्मद वसीम बॉलिंग फर्स्ट, मेरे हिसाब से maybe even in bowling second मैंने पिक करके जाऊं। स्कॉट एडवर्ड्स बैटिंग सेकंड, इनका रिकॉर्ड भी काफी अच्छा है। कॉलिन एकरमैन यहाँ पे मेंशन करना भूल गया हूँ, but while batting second, batting first में फिर भी मैं इन्हें रखूंगा in the side, but batting second में भी इनके इन पे रिस्क सही से बनेगा। फिर बात करते हैं grand league captaincy vice captaincy options की। Batting first Pakistan top four and Shadab I think अच्छी चॉइसेस हैं। फिर शदाब सेकंड बॉलिंग में आएंगे। Batting second Shaheen obviously as then he is bowling first and anyway Shaheen दोनों सिचुएशन में फिट बैठेंगे। Logan van Beek when bowling first and batting second and same for Bas de Leede. Babar Azam suitable in both scenarios. तो ये हुए मेरे आज के Grand League Options एंड अब एक एक्सक्विजिट ऑफर सिर्फ आप सभी। तो Exchange22 लाया है आप सभी के लिए एक top leader board multi bagger and market section में आपको दिख रहा है आईफोन 15 के प्राइसेस हैं फर्स्ट थ्री रैंक्स में, एंड उसके बाद बाकी की प्राइसेस की बात करें तो वहां पे भी कुछ काफी अच्छे प्राइसेस हैं आप सभी के लिए। तो इंश्योर कि आप सभी ये प्राइसेस पूरी तरीके से अवेल करें and make full use of these benefits. Exchange22 पे हमारा रेफर कोड है FCP एंड लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से जुड़ना मत भूलिएगा। And like always remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro on Telegram. Final teams updates सब कुछ आपको वहीं पे मिलेंगे। So like always remember to join us there and if you enjoyed this content remember to like, comment, share and subscribe. जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support.